अब बच्चों से जूड़ी हुई एक बड़ी बात करते हैं अगर आपके बच्चे को ऑनलाइन गेम खेलने का शौक है तो साथधान हो जाएए क्योंकि उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनव में कक्षा साथ के एक चातर ने ऑनलाइन गेम खेलकर पाँच लाख रुपे गवा दिया इसकी जानकरी चातर के परिवार वालों को तब हुई जब उन्होंने ऑनलाइन ट्रांजेक्शन चेक किया चातर से गेमिंग आईडी बनवाने के नाम पर रुपे ट्रांसफर करवाए जिसमें चातर ने माता पिता के बैंकिंग एक पर इस्तमाल किया था हाला कि चातर के पैरेंट्स ने इंदरा नगर थाने में इस पर एक मुकदमा भी दर्ज करवा दिया लेकिन प्राप्त जानकरी के मुताबिक लखनो के इंद्रा नगर थानिक शित्र में रहने वाले नावाले एक निजी स्कूल में सात्वी का छात्र है। उसके पिता एक सरकारी विभाग में तैनात है। छात्र को आनलाइन गेम खिलने का शौक है। माता पिता के मुबाइल के अलावा कम्प्यूटर की मदद से भी वो गेम खिला करता था। इस बीच सात्वी के छात्र को प्रकाश महराना नाम के विक्ति से मेसेज आया। जिसमें गेम की एक नई स्टेज पार कराने के लिए गेमिंग आईडी बनाने को कहा गया और पूछने पर ये बताया गया कि नई आईडी से बड़े इनाम जीच सकोगे। प्रकाश के जहांसे में फसकर छात्र ने परिवार को भिना बताये आरूपी के बैंक खाते में रुपे ट्रांसपर करने लगा। इसके बाद पेरेंट्स के बैंकिंग एपका सितमाल किया परिवार के अनुसार 24 अगस्त को पहली बार छात्रने प्रकाश के खाते में रुपे ट्रांसपर किये थे और 24 से 4 सितंबर के बीच कई बार उसने रुपे भीजे बैंक डिटेल्स की जानकरी करने से पता चला कि मा के खाते से 2,30,000 और पिता के खाते से करीब 2,60,000 रुपे ट्रांसपर किये अब संकेत क्या है? संकेत जानना भी जरूरी है अभी भावा क्यानी की माता पिता भी उनको भी सामधानी वरतने की जरूरत है अब बैंक से लिए बनाए गया पासवार्ड या फिर पिन भी उनने नहीं बताना चाहिए बैंक से आने वाले ट्रांजेक्शन मैसेज पर आपको नजर जरूर रखनी चाहिए और ये भी कम से कम पता रखना चाहिए कि अगर आपका पैसा गया है तो वो गया है आज के समय में सेविंग एकाउंट हर किसी के लिए जरूरी है